आखों की हिफाज़त के लिए सुर्मा सुर्मा रात में लगाना सुनत है सोने से पहले लगाना सुनत है और सुर्मा लगाने का सुनत तरीखा ये कि आप जो है राइट सैट में पहले लगाएं दो तरीखे हैं इसके अंदर राइट सैट में तीन मरतबा लेट सेट में तीर मार्तबा लगा लेए यह भी साबित है एक तरीखा है कि राइट से शुरू करें राइट से ख़तम करें तरी पहले राइट सेट में लगाए फिर लेट सेट में फिर राइट सेट में फिर राइट सेट में पिर राइट सेट में आपके उसमें सुर्मा है दिखो आप जरा लगाओ देखेंगे लगाओ भी लगाओ बहुत जबाना हो गया होगा कोई लगाए कि इतने मेरे होगे नहीं लगा कि 15 दिन होगे अब साल पर हो गया अब माशाला अब 3 मेरे हो गया देखो अभी तक नहीं लगाए अज़ा वो टाइम हो गया देखो ऐसी होता है अज़ा में नहीं लगाए हलांके सुर्मा जो है नाश्रल चीज़ है जमीन से होती है ये आँखों की हिफाज़त के लिए आप लगाएंगे तो बहुत ज़्यदा फाइदे इसके है बता नहीं सकते इतने फाइदे है उसके लेकिन रात में सोने से पहले लगाने है और आँख के अंदर लगाना है बाहर ने लगाना है लगाओ भी इकालो दो आप इसके अंदर काड़ी भी होंगी वो लगाने की सलाई भी है अगर नहीं भी है तो आप हाथ से भी अंगली से भी लगा सकते है हम आजकर नाच्छनल चीज़ें छोड़ने की वज़े से परिशान है बहुत ज़्यदा दिन में जितना डस्ट वगएरा धूल वगएरा है वह सोब चीज़ें खतम हो जाती है सुर्मे का असर भी नहीं रहता रात में लगाएंगे आप सुबा में वजू कर लेंगे सुर्मे का असर भी आँख पे नहीं दिखता हो उसमें ग्लास है कि छोटा है ना उसमें एक छोटा ग्लास भी यह दो आप उसमें देखके लगा सकते हैं आना लगा दे हुआ वाँ अचैने के आई लिफ्ट में दोबार वते रट में तीन बार उते हैं आओ राइट में घ्रट में तीन बार देुऊ आहां वहाँ में टीन बार貌न अब ने एक बार लगए तो फाय्दा नहीं होगा ऐसले आपँ अब दो दो अब प्रैक्टिक प्रैक्टिक अधर उंगली से लगाँ अप अगली से भी लगा सकते हैं जरूर इते हैं अच्छा सुर्मा जो है खुबसूरती के लिए निये सुर्मा जो है आखों को सास करने के लिए जैसा पेस्ट है, पेस्ट लगा लेते हैं अब पेस्ट खुपसूर्थी के लिए नहीं है, पेस्ट सफाई के लिए है तो ऐसी सुर्मा भी सफाई के लिए तो सुर्मा आम तोर से लोग उपर लगाते हैं खाली अलाके अंदर लगाना है अंदर लगाने का होकम है हो गया तो रख दो अभी हो गया तो शाम में पिर रात में सोने से पहले कंटीनियो करो आज से ठीक है इसके बाद देखो आप अपनी पाकी सफाई के अंदर एक चीज़ है अतर अईतर लगाना सुनत है और फितरत भी है आदमी जैसे माहोल में रहता है उसके अंदर वैसे असरात पैदा होते हैं तो खुश्बो वाले माहोल में रहेगा तो अच्छाईयों का जजबा पैदा होगा और बदबो वाले माहोल में रहेगा तो बुराई का जजबा उसके अंदर पैदा होगा फितरत है इंसान की इसलिए आप अतर लगाते थे कि आप अतर लगाते नहीं थे बलके आप अतर ऐसे डाल लेते थे संग्या हम जो लगाते हैं बिल्कुल अतर लगाने का सुनत तरीखा असल में जो है वो यह है कि पूरी शिशी ऐसे डाल लेना और पूरी डालने के बाद ऐसे मल के पहले बालों पे लगाना है फिर दाड़ी पे लगाना है फिर कपड़ों पे लगाने का हुकम है हाँ तो अब इस जमाने के अंदर चुके हमारी बत्खिसमती है कि हमको नाच्रल अतर मिल रहा है बहुत महिंगर हो गया अतर इस वज़े से अब बालों पे नहीं लगाने का हुकम है लेकिन कम लगाना नहीं है अतर जादा लगाना सुनना थे अतर इतना लगाओ अहदीश के अंदर आतर अल्ला के नभी निर्शाद सर्म है इतना अतर लगाओ, इतना अतर लगाओ कि एक दिन नहीं लगाए तो भी तुम्हारे पास से खुशबौ आए लेकिन अतर के मामले में हम बहुत, यानि कम लगाते हैं बिल्कु थोड़ा सा लगाके उसको रख लेते हो, बते के बहुत हैं दो महिने चलना हैं भी तो ज़्यादा लगाना सुनना थे जितना लगा सकते हैं आप लगाए बेरहाल अतर जो नैशनल होते हैं वो कम है बहुत ज़्यादा, यानि एक मश्क है, एक अंबर है और एक ओध है और संदल है, रोस है ये नैशनल चीज़ों से निकलते हैं, बाखी आशकल बहुत सारे अतर मार्केट में हैं, वो सिंथिटिक है वो क्या मुलते हैं, यानि एक किमिकल्स है, समझीए बहुराल उसको भी लगा सकते हैं उसके अंदर खुश्वो है, खुश्वो लगाना पेले जमानी के अंदर, खुश्वों के साथ कलर भी आता था, अतरों में कलर भी आता था, तो नहीं, आप कपड़ों पे लगाते थे, तो कलर भी लगता था और खुश्वों भी आती थे, तो ल्ला के नभी ने होकम दिया था, कि मर्द ऐसी खुश्बो लगाए जिसमें कलर नहीं हो और औरतें ऐसी खुश्बो लगाए जिसमें कलर हो वो कम हो यानि उसमें खुश्बो कम हो कलर जादा हो बेरहाल लेडिस के लिए भी अतरी है वो घर पे लगाए या पिर ऐसा बाहर निकले तो ऐसा लगाए कि दूसरों को नहीं आए लेकिन हम अपने आपको खुश्बॉएं इसी तरह एक होकम यह लिपास पहनना एक हमारी जरूरत है और उसका सही तरीखा यह है कि पहनते वक्त राइट हैंड में पहले पहने लिफ्ट हैंड में बाद में पहने उसके बाद फिर सर में पहने अगर कोई कुड़ता ऐसा हो जिसे यह कुड़ता है जुपा है आपको तीन तरीखे से पहनना पड़ेगा इसको सर में से भी पेनना है दुनों हातों में से भी पेनना है तो पहले राइट में पेनना है फिर लिफ में पेनना है फिर सर में से पेनना है पाइट पेन रहे हैं आप शलवार पेन रही है तो पहले राइट में पेनना है राइट लिक पहले लिफ लिक बाद में ठीक है और उतारते वक्त इसका उल्टाए जनी उतारते वक्त आपको इसके लिए सुनत यह है कि पहले लिफ हैंड में से उतारना है फिर राइट में से उतारना है फिर आपको सर में से उतारना है और पाइंट उतारते वक्त शलवार उतारते वक्त पहले लिफ में उताना है फिर राइट में उताना है दूसरे ही है कि लिबास कैसे हो लिबास टखनों के नीचे ना हो टखनों के नीचे लिबास होगा तो बहुत ज़्यदा नुकसान है जो हिस्सा शल्वार का टखनों से निशे जाएगा जहन्नम में जलेगा एक तो यह दूसरे यह है कि इससे बहुत नुखसानाद भी रिसर्च है आज की आज डॉक्टर से रिसर्च करके बता रहें कि यह जो टखने के नीशे ऐसे रग रहती कि जो जिसका तालुख खल्ब से है जैनी दिल से बार बार इसके उपर टच होते रहेगा कोई भी पाइंट या तो इससे जो है यह दिल पर इसका असर होता है हार्ट अटाइक होने के बहुत ज़्यादा चांसस इसकी वज़े से होते हैं इसलिए तखनों से उपर पहनने का होकम है इसमें देख रहे हैं अब तखनों से उपर पहनने का होकम है यह तरीखा तरीखा सौक्स नीचे से है तो कोई मसला नहीं है उपर से नहीं आना चाहिए नीचे से आप वो सौक्स जब चढ़ाएंगे तो वो तो यानि थाबित है जसे मौज़े पहने आप अलीए सिल्एस नाम से थाबित है और उससे नुकसान नहीं उपर से नीचे जब धकेगा तो वो नुकसान दाए इसके बाद देखें आप सर धाकना भी एक सुन्नत है सर धाकने के दो तरीखे हदीश के अंदर आए जादत तो अमामा बादना है आप अलिए से लगत असलाम ने जादा जो है मस्नून जो लिखा है वो अमामा बादना है और उसके अलावा टोपी पेनना भी एक सुन्नत है टोपी पेनने का सुन्नत तरीखा है कि साम में से पेने वाइट कलर की टोपी साबित है अब अब दावुद शरीफ की हदीश है आपर इस सब्सक्राइब वाइट कलर की टूपी पेना करते हैं तो आपके किट में टूपी भी है निखाल के थोड़ा सा पेनो आप अमामा तीन कलर का साबित है वाइट, ब्लाइक, ग्रीन अमावा मानना नहीं तो अमेशा के सरढ़ना कि हमेशा की सुननत यस चाहे आप अमामे से ढाहको या फिर टोपी से नहीं नहीं दिखना अगे करभान नहीं भर बहुत सारे लोग आजकर टोपी इस वज़े से नहीं लगा रहे हैं कि बाल खराब होते होई बहुत सारे लोग कुछ तोपी कहां से साबित है अबुदाउद शरीफ की हदीस में है लेकिन अगर आपको जिन्दगी का ज़्यादा हमल चाहिए तो वो अमामा है टोपी ने पेन नहीं तो अमामा बानो अमामा नहीं बान सकते हैं तो टोपी पेनो सर खुला रखना थाबित नहीं है ऐसा बताई नहीं सकते हैं आप अलीजिस रब्तुसलाम ने जिन्दगी में सर खुला रखके आपने नमास पड़ियों नहीं बता सकते हैं बच्चियों के लिए स्खाफ है स्खाफ बानना चाहिए अमामा बानना भी एक सुन्नत है इसके अंदर है अमामा अमामा तीन तरह का साबित है वाइट ब्लाक ग्रीन आप कोई भी बान सकते हैं और ये अमामा साथ हाथ 11 हाथ का होना चाहिए अपने हाथ से 7 हैंड्स या 11 हैंड्स इतना लंबा अमामा होना चाहिए